इस वीडियो में आप से डिसकस हुँआ पीज एलेक्रिक ट्रांिएसर्सक्स К आप जहों पीजिए काफ़ी प्रांडिडिक अनु सप्रिणिसर्सक्सक अब ज्योबि काथ कौन के लेगाॏध यह फिस अपका ज्युन गराईगा है। source देगा means इसको कोई भी generation के लिए कोई भी external source की यूज नहीं करना पड़ता है पीज़ेलेक्रिक ट्रांजिसर को जो को पीज़ेलेक्रिक ट्रांजिसर होते हैं वो क्या करते हैं वो पीज़ेलेक्रिक ट्रांजिसर है इसकी पूरी वर्किंग होती है पीज़ेलेक्रिक क्रिस्टल के सकते हैं कि पीज़ेलेक्रिक क्रिस्टल में एक कंडिशन होती है कि अगर उसके अगर हम उपर अगर मेकैनिकल फोर्स अप्लाइ करेंगे तो हमें कुछ आउपूट में उसके voltage source में और वोल्टे इन्में देता आपका show P is electric crystal तो वही मेरे principle में यहां पर लिखा है P is electric crystal क्या हो था है P is electric transistors क्या होता है if the dimension of the crystal are changed by the application of the mechanical force electrical potential appear across the surface of the crystal this potential is produced by the displacement of the charges and also if the varying potential apply to the dimension of the crystal it may change the dimension of the crystal by deforming it this is called आपको है तो고 युझा है कि अगा उसके और तो वीक्टैल इसे के टितव में अगर मेरे आपको बुक्षा पहुक्त कोDe कि एक होता है कि जब हम input देंगे तो इसके dimension में चेंज आएगा, अगर हम इस crystal के dimension को change करेंगे तो इसके दो end से हमाँ output मिलेगा, यह होता है आपका piezoelectric effect, और piezoelectric effect पर ही आपका piezoelectric transition work करता है, अब piezoelectric crystal कि स्टैप्स के होते हैं, piezoelectric crystals के हापर मैंने कुछ नेम लिखे हैं, एक ह इस पर अगर आप force लगा के इसके dimension change करेंगे, तो इसके दो end होंगे, उनसे हम voltage output ले सकते हैं, तो इस principle का use करके हम एक transducer convert हम बनाया है, transducer क्या करता है, आपकी one form of energy का other form में convert करता है, similarly आपका piezoelectric transducer, आपका physical quantity जो आप इसको पर mechanical force लगा रहे हैं, उसे electrical output में चेंज कर र pressure transducer, पीजिलेक्टिक, पीजिलेक्टिक प्रेसर transducer की figure है इसमें क्या कर रहा है, एक आपका chamber होता है, chamber का inlet होता है, इनलेट के अंदर थे आपकी जो pressure है, वह जो वेरिंग pressure है, जो आपके इंडिस्टिस में जहां भी आप इसको रहे हैं तो आप जो आप जो आप जो आप इंडिस प्रेसर, इधर होता है, इधर होता है, मैटल डैफर्म का्याcrireते है, जासे इसको पर pressure होता है, तो यह चासी पर प्रिंसिपल लगेगा, तो आप पूटर का और शिर्थ गोर होता होता है, तो सेम आप्लिकेशन इसके हम अपनी जो रूंजिस्टिस न होती है, वह इ जैसे कि टाइफराम पूश होगा यहां इंसके साथ ऐसे साथ करें पर सकते हैं तो उमें पता चलियागा कि कितना प्रेसर जो आ रहा है वो अंपनी मेजर कर सकती है विद दियल भॉड अधर ट्रांसुसर अधर सेंसर्स तो अप्लिकेसिन के बात करें तो इंजन नोक्स सेंसर तो जो जो पीज़ेक्टर ट्रांसजिशर वो एंपरेंट टॉल प्ले करता है तो यह था आपका पीज़ेक्टर ट्रांसजिशर तो अगर तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और अगभी तक अपने अगर हम इंस्टाग्रम पर फॉलो नहीं करा है तो इंस्टाग्रम पर फॉलो कर सकते हैं बेसिक लेक्ट्रिकल इंगिनेरिक थैंक यू